हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दोस्तों दो बहुत ही कमाल के स्मार्टफोन्स का कंपैरिजन। एक तो है वन प्लस का Nord CE 4 Lite जो दोस्तों आपको मिलता है बीस हजार का, लेकिन दूसरी तरफ है रेडमी का नोट थर्टीन जो कि आपको मिलता है दोस्तों सोलह हजार के आसपास, जो कि इससे चार हजार सस्ता है। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा दोनों के अंदर क्या-क्या खूबियां, क्या-क्या कमियां हैं, और आपको, आपको जो मतलब चार हजार रुपये अपने बचा के रेडमी का नोट थर्टीन खरीदना चाहिए या फिर वन प्लस का Nord CE 4 Lite खरीदना चाहिए बीस हजार का। तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिए, जरूर देखिएगा और एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नए वीडियोस भी आप तक पहुंचते रहें। चलिए देखते हैं नोट थर्टीन के साथ आपको क्या-क्या मिलता है। सोलह हजार में तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले ये मिनी बॉक्स मिल जाता है रेड कलर में, सिम इजेक्टर टूल है, कुछ यूजर मैनुअल है और एक दिया गया है दोस्तों काफी बढ़िया क्वालिटी का कवर ब्लैक कलर में जो है इस तरीके से दोस्तों आपको कवर मिल जाता है। इसके बाद फोन मिल जाता है दोस्तों रैपर के अंदर। फिर जो है आपको व्हाइट कलर में टाइप सी केबल दी गई है। लेंथ और क्वालिटी केबल की काफी ज्यादा बढ़िया है, तो केबल आपको काफी अच्छी क्वालिटी की मिल जाती है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये व्हाइट कलर में कुछ इस तरीके के लुक में चार्जर, जो कि आपको मिलता है दोस्तों एक थर्टी थ्री what का चार्जर। तो चार्जर आपको फास्ट तो मिलता है लेकिन इतना ज्यादा फास्ट नहीं दिया गया है जितना जो है इसका प्राइस है सोलह हजार। अब यही चार्जर अभी कल मैंने अनबॉक्सिंग करी है रेडमी थर्टीन फाइव जी की, इसका छोटा भाई लॉन्च हुआ है, उसके साथ भी चौदह हजार में यही चार्जर है। तो आपको ये चीज़ें बॉक्स के कंटेंट्स नॉर्मल टाइप के मिलते हैं। चलिए देखते हैं अगर आप वन प्लस खरीदते हैं तो दोस्तों आपको बॉक्स के कंटेंट्स में कितना फर्क मिलता है। तो ब्लैक कलर में पैकिंग है, यूजर मैनुअल भी काफ़ी क्वालिटी में काफ़ी बढ़िया है, मतलब यूजर मैनुअल की भी फील काफ़ी अच्छी है। बाकी कवर सिंपल ही मिलता है इसके साथ भी। इसके बाद फोन मिल जाता है रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। टाइप सी केबल दी गई है और केबल की जो दोस्तों आपको क्वालिटी मिलती है ना इसकी वन प्लस की केबल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी में और ज़्यादा बढ़िया है रेडमी की केबल से। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर में एक सुपर वुक चार्जर, जो कि आपको मिलता है एक अस्सी वॉट का चार्जर। तो चार्जर इसके साथ ज़्यादा फास्ट दिया गया है, ज़्यादा बेटर मिलता है। भले इसका प्राइस ज़्यादा है लेकिन अगर रेडमी के साथ भी कम से कम जो है सिक्सटी सेवन what का चार्जर होता ना तो काफ़ी बढ़िया रहता, क्योंकि उसके साथ भी तैंतीस वॉट का ही मिलता है और उसका प्राइस भी कम नहीं है, सोलह हज़ार ही है। तो बॉक्स के कंटेंट्स फिर भी आपको वन प्लस के साथ ही बढ़िया मिलते हैं, क्योंकि चार्जर इसके साथ आपको अस्सी वॉट का मिल जाता है, ज़्यादा बेटर दिया गया है। तो रेट के हिसाब से इस चीज़ को लेकर तो दोस्तों OnePlus Nord CE 4 Lite ही ज़्यादा बढ़िया है Redmi Note 13 के कंपेरिजन में। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो डिजाइन मिलता है वो किसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिलता है, लुक वाइज और क्वालिटी में किसके अंदर ज़्यादा अच्छा डिजाइन दिया गया है। तो दोस्तों इन दोनों ही फोन्स के अंदर आपको जो कलर मिलते हैं बहुत ही बढ़िया मिल जाते हैं। नोट थर्टीन का ये जो है दोस्तों व्हाइट टाइप का कलर सिल्वर शेड के साथ बहुत ही कमाल का लगता है। और इसके अंदर वन प्लस के अंदर तो बिल्कुल ही कुछ अलग ही कलर आ गया, बहुत ही ज़्यादा डार्क ब्लू। हालांकि ये भी काफ़ी बढ़िया लग रहा है, कैमरे का मॉड्यूल इसका भी मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा। लेकिन अगर आपको थोड़े भड़कीले टाइप के कलर ज़्यादा पसंद है ना तो दोस्तों OnePlus Nord CE 4 Lite आपको जो है ज़्यादा मतलब डार्क कलर में मिल जाता है। और अगर आपको जो है दोस्तों मतलब आपको डिज़ाइन थोड़ा ज़्यादा बढ़िया चाहिए और कलर आपको थोड़ा लाइट पसंद है तो वो चीज़ आपको जो है नोट थर्टीन के अंदर देखने को मिलती है। तो दोस्तों इन दोनों फोन्स के कंपेरिजन में वैसे दोनों में प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है और क्वालिटी दोनों के अंदर आपको सिमिलर टाइप की मिल जाती है। लेकिन अगर आपको फिर भी लुक वाइज और लाइट वेट फोन चाहिए ना अपने लिए हल्का फोन, तो नोट थर्टीन अच्छा है। और अगर आपको डार्क डार्क कलर पसंद है दोस्तों आप मतलब वन प्लस के लिए जा सकते हैं। मुझे तो दोस्तों इन दोनों में क्लियरली नोट थर्टीन ज़्यादा पसंद आया, क्योंकि इसके अंदर जो है इसका वेट बहुत कम है, एक सौ सत्तर ग्राम के आसपास, काफ़ी हल्का फोन ही है और कलर भी मुझे इसका ज़्यादा अच्छा लग रहा है।
इसके अलावा दोस्तों दोनों फोन्स के अंदर आपको 6.7 इंचेस के आसपास डिस्प्ले मिल जाती है 6.67 इंचेस की। तो डिस्प्ले जो है दोनों ही के अंदर आपको एमोलेड दी गई है तो ये चीज़ भी आपको दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया और एक जैसे टाइप की मिल जाती है। बाकी कलर्स वगैरह में कितना फ़र्क है, क्वालिटी किसके अंदर कैसी है, ब्राइटनेस कितना फ़र्क है, वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो है यूजर इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे दोनों के अंदर आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। चलाने में दोस्तों दोनों स्मार्टफोन्स काफ़ी बढ़िया लगते हैं और इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो स्मूथनेस मिलती है वो कैसे मिलती है, रिफ्रेश रेट कितना दिया गया है, तो चलिए चलते हैं सेटिंग्स के अंदर मैं आपको दिखाता हूँ। इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो है रिफ्रेश रेट किसके अंदर आपको ज़्यादा मिल जाता है, कौन सा फोन ज़्यादा स्मूथ है। तो दोनों ही फोन्स के अंदर आपको डिस्प्ले में दोस्तों वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। तो ये चीज़ आपको नोट 13 के अंदर भी और वन प्लस के Nord CE 4 Lite दोनों ही के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। डिस्प्ले का जो रिफ्रेश रेट है दोनों के अंदर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, जो स्मूथनेस आपको दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। तो आपको जो एक्सपीरियंस मिलेगा दोनों फोन्स को यूज़ करने का, तो जैसा एक्सपीरियंस आपको वन प्लस के अंदर बीस हज़ार में मिलेगा वही स्मूथनेस आपको नोट 13 के अंदर जो है दोस्तों सोलह हज़ार में देखने को मिल जाती है। तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया नोट 13 के अंदर भी आपको सेम क्वालिटी की डिस्प्ले और जो है सेम रिफ्रेश रेट के साथ मिल जाती है। कलर्स वगैरह मैं आपको करीब से दिखाता हूँ दोस्तों दोनों फोन्स के डिस्प्ले के अंदर आपको कितना फर्क मिलता है। वैसे दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको पंच होल कैमरे वाला डिजाइन दिया गया है, तो ये चीज़ भी आपको दोनों के अंदर सिमिलर टाइप की मिल जाती है। पंच होल कैमरे वाला डिजाइन है दोनों के अंदर। एजिस बेजल्स के अंदर थोड़ा बहुत जो है और ज़्यादा फर्क है दोस्तों। नोट 13 के अंदर आपको जो एजिस बेजल्स मिलते हैं ना वो और भी ज़्यादा कम मिल जाते हैं। तो डिस्प्ले के डिज़ाइन को लेकर नोट 13 थोड़ा और ज़्यादा बढ़िया है, तो वो चीज़ मैं आपको करीब से दिखाता हूँ पहले। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आप जो है पंच होल कैमरे वाला, मतलब जो डिज़ाइन आपको मिलता है ना पंच होल कैमरे वाला, ये तो दोनों में सिमिलर टाइप का, ये कैमरे का साइज सेम है। लेकिन आप देखेंगे ना गौर से तो नोट 13 के अंदर आपको एजिस बेजल्स चेन वगैरह कम साइज में दी गई है, तो डिस्प्ले के डिज़ाइन को लेकर नोट 13 बढ़िया है। बाकी कलर्स वगैरह दोनों के डिस्प्ले के अच्छे हैं, आपको दिक्कत किसी में भी नहीं होगी। थोड़ी सी ब्राइटनेस जो है नोट की थोड़ी सी ज़्यादा बढ़िया है, तो दोनों के अंदर एक एक खूबी आपको मिल जाती है। नोट के अंदर आपको थोड़ी सी ब्राइटनेस ज़्यादा बेटर फील होती है और नोट 13 के अंदर आपको जो है डिस्प्ले का डिज़ाइन बढ़िया दिया गया है। फिर भी इन दोनों फोन्स के कंपैरिजन में मैं आपसे यही कहूंगा, बॉक्स के कंटेंट्स में वन प्लस बढ़िया है, डिजाइन को लेकर नोट 13 अच्छा है और डिस्प्ले की क्वालिटी में भी नोट 13 ही बढ़िया है, क्योंकि इसका प्राइस कम है और सेम क्वालिटी की डिस्प्ले इसके अंदर आपको मिल जाती है और डिजाइन भी थोड़ा ज़्यादा बेटर है। लेफ्ट साइड से देखेंगे दोनों में सिम की ट्रे दी गई है, दो फाइव जी के सिम आप चला सकते हैं दोनों के अंदर, तो ये चीज़ दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया है। फाइव जी फोन्स आपको दोनों मिल जाते हैं, दो सिम कार्ड फाइव जी के लगा सकते हैं। नीचे की साइड से आप देखेंगे आपको charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। नोट 13 में हेडफोन जैक ऊपर की तरफ है, वन प्लस में नीचे की तरफ ही मिल जाता है। साइड में आप देखेंगे दोस्तों वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स दिए गए हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर वन प्लस के अंदर तो आपको डिस्प्ले के अंदर मिलता है, लेकिन नोट 13 में ये कमी है, इसमें डिस्प्ले में नहीं मिलता, साइड में दिया गया है। तो ये चीज़ वन प्लस की बढ़िया है। ऊपर से देखेंगे दोनों के अंदर आपको जो है दोस्तों स्टीरियो स्पीकर्स आपको मिल जाते हैं वन प्लस में। नोट 13 के अंदर आपको जो है I R blaster भी दिया गया है, टीवी एसी वगैरह चला सकते हैं और नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है ऊपर की तरफ। तो ये साइडों के Features हैं दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों नोट 13 के अंदर आपको दी गई है छह जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज और वन प्लस के अंदर आपको मिल जाती है आठ जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज में आपको जो है स्टोरेज तो दोनों में बराबर मिल जाती है, लेकिन दो जीबी रैम वन प्लस के अंदर ज़्यादा दी गई है। बाकी नोट 13 का आप दूसरा वेरिएंट भी खरीद सकते हैं, मतलब आपको ये सस्ता ही पड़ जाएगा नोट से, मतलब ये आपको अट्ठारह हज़ार के आसपास आपको और दूसरे वेरिएंट्स भी मिल जाएंगे ज़्यादा रैम ज़्यादा स्टोरेज के साथ, तो ये आपको और सस्ता ही पड़ जाएगा। रैम और स्टोरेज को लेकर नोट 13 ज़्यादा अच्छा है।
दोनों के अंदर आपको नोट 13 में दिया गया है एंड्रॉइड का 13 वर्जन और वन प्लस के अंदर आपको दिया गया है दोस्तों Nord CE 4 Lite के अंदर एंड्रॉइड का बिल्कुल ही लेटेस्ट वर्जन एंड्रॉइड 14। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ जो है वन प्लस के अंदर ज़्यादा बढ़िया मिलती है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो नोट 13 में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, नोट के अंदर आपको मिलती है पचपन सौ एम एच की बैटरी। बैटरी बैकअप नोट के अंदर आपको और भी बढ़िया मिल जाएगा, चार्जर भी ज़्यादा फास्ट दिया गया है। बाकी दोस्तों नोट 13 के अंदर आपको वन जीरो एट एम पी का मेन कैमरा मिलता है, नोट के अंदर आपको मिल जाता है फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा। परफॉर्मेंस आपको कैमरे की नोट के अंदर भी काफी बढ़िया मिलती है, लेकिन नोट 13 जो है ना प्राइस के हिसाब से ज़्यादा बढ़िया है, पैसे भी बच जाएंगे आपके 4000 और इसके अंदर आपको कैमरा काफी बढ़िया मिल जाता है। इसके अंदर भी आपको मतलब परफॉर्मेंस काफी बढ़िया मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों बात करें सबसे मेन चीज प्रोसेसर के बारे में तो नोट 13 में आपको मिलता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 6080 और नोट के अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 695। दोस्तों परफॉर्मेंस जो है ना दोनों के अंदर आपको बढ़िया मिल जाएगी, लेकिन नोट के अंदर ऐसा नहीं है कि मतलब इसका प्राइस बीस हज़ार है, चार हज़ार महंगा है तो इसके अंदर आपको और बेटर प्रोसेसर मिलता है, ऐसा नहीं है। दोनों के अंदर आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाएगी। प्राइस के हिसाब से प्रोसेसर जो मिलता है ना नोट 13 के अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है नोट से भी। तो ये चीज़ आपको वन प्लस से ज़्यादा बेटर रेडमी के अंदर दी गई है। परफॉर्मेंस जो है आपको कम रेट में इसमें काफ़ी बढ़िया मिल जाएगी, प्राइस भी कम है। तो ये दोनों के अंदर आपको जो है दोस्तों खूबियाँ कमियाँ मिलती है। चलिए बात कर लेते हैं दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए आपको। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको चार्जर बैटरी बढ़िया चाहिए, डिस्प्ले के अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर चाहिए, तो ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो दोस्तों वन प्लस के अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती हैं। बैटरी चार्जर भी इसके ज़्यादा अच्छे हैं और जो है दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले के अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाता है। बाकी अगर आपको डिस्प्ले बढ़िया चाहिए, डिज़ाइन बढ़िया चाहिए, कैमरा अच्छा चाहिए, परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए, रैम और स्टोरेज अच्छी चाहिए, तो कम रेट में आप 4000 बचा के नोट 13 भी खरीद सकते हैं। तो दोस्तों इन दोनों फोन्स में जो है ना ज़्यादा खूबियाँ जो है कम प्राइस में होने की वजह से नोट 13 ज़्यादा बढ़िया बन जाता है, क्योंकि प्राइस इसका कम है और जो है दोस्तों इसके अंदर आपको खूबियाँ भी वही मिल जाती हैं OnePlus Nord CE 4 Lite की तरीके से। जैसे इसके अंदर सेम टाइप का प्रोसेसर है, कैमरा भी बढ़िया मिल जाता है, डिस्प्ले भी काफ़ी अच्छी दी गई है, डिज़ाइन में भी ये काफ़ी अच्छा है और सबसे मेन चीज़ यही है कि इसका प्राइस कम है, तो ज़्यादा बढ़िया जो दोस्तों इन दोनों फोन्स में नोट 13 है। अगर नोट का प्राइस जो है ना सत्रह हज़ार के आसपास भी रहता तो काफ़ी बढ़िया हो जाता, लेकिन बीस हज़ार का ही है। तो आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों में कौन सा अच्छा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। या फिर वन प्लस के अंदर जो है ना Nord CE 4 Lite में प्रोसेसर ज़्यादा बढ़िया होना चाहिए था, तो वो चीज़ देखने को मिलती है, तो ज़्यादा value for money Note 13 है। आपको कौन सा पसंद आया जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक फॉलो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, शेयर कर दीजिए वीडियो को। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।